टू इंटू वन करें चाहे चाहे वन इंटू टू करें, मल्टीप्लिकेंट चाहे मल्टीप्लायर बन जाए, मल्टीप्लायर चाहे मल्टीप्लिकेंट बन जाए, हमारा आंसर सेम रहेगा, राइट। डिवाइजर चाहे क्वोशेंट बन जाए, क्वोशेंट चाहे डिवाइजर बन जाए, आंसर हमारा सेम रहेगा। एट नाइन जा सेवेंटी टू कर दें, चाहे नाइन एट जा सेवेंटी टू कर दें, आंसर सेवेंटी टू आएगा, राइट। इन्हीं multiplication और division fact को देखने वाले हैं, साथ में थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे पीछे कि उसका हम बेस एक थोड़ा सा क्लियर कर सकें। Hello everyone, welcome back to my channel, this is Madhulika. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम देखने वाले हैं multiplication and division fact. तो जब क्लास में बच्चों को multiplication इंट्रोड्यूस होता है, उससे पहले बच्चे क्या कर चुके होते हैं, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन उनका हो चुका होता है, ठीक है। उसके भी कुछ फैक्ट्स होते हैं, तो पहले थोड़ा सा वो फैक्ट देख लेते हैं, उसके बाद हम multiplication एंड division वाले फैक्ट पे आएंगे, अच्छे से समझेंगे उसको। तो फैक्ट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं प्लस की, ठीक है, एडिशन की बात कर रहे हैं। तो अब एडिशन में क्या है यहाँ पे, जैसे फाइव प्लस टू है, एक नंबर ये है, एक नंबर ये है, तो उसका सम कितना हुआ, सेवन। इसका ही दूसरा फैक्ट क्या हो सकता है कि टू प्लस फाइव, मतलब ये नंबर अगर हम एक्सचेंज कर दें दोनों को, तब भी सम क्या रहेगा, सेम ही रहेगा सम, सम तो चेंज नहीं हो जाएगा। तो टू प्लस थ्री भी फाइव होता है और थ्री प्लस टू भी फाइव होगा, ऐसी फाइव प्लस टू भी सेवन होगा और टू प्लस फाइव भी सेवन होगा। एक तो ये फैक्ट हो गया, ठीक है। एक फैक्ट क्या होता है उसका कि कोई भी ऐसे हम माइनस कर रहे हैं, ठीक है, सेवन माइनस टू फाइव है, तो अगर हम सेवन में से ये माइनस कर देंगे जो आंसर आया है, जो फाइव है, तब भी हमारा क्या आंसर आएगा, टू, ठीक है। मतलब कि यही तीन चीजें आपस में घूम फिर के हमारी सेम रहने वाली हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम कोई सम कर रहे हैं तो हम रीचेक भी कर सकते हैं इसी तरीके से। ये हमारा रीचेक करने का तरीका भी होता है चीजों के लिए, ठीक है। अब आते हैं multiplication पे। Multiplication में सबसे पहले इसमें भी हम थोड़ी सी दो चीजें देख लेंगे जो बच्चों को बतानी बहुत जरूरी होती हैं स्टार्टिंग में। अब हम multiplication की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी नंबर अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आएगा, सेम नंबर आएगा जिससे हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। टू इंटू वन है तो आंसर क्या आएगा, टू। थ्री इंटू वन है तो आंसर क्या आएगा, थ्री। मतलब नंबर इटसेल्फ आएगा जो इसका प्रोडक्ट आएगा, ठीक है। अगर हम कोई भी नंबर जीरो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। बहुत बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं इस चीज में, तो ये एकदम क्लियर करना होगा उनको कि वन से इंटू होके जब भी कोई प्रोडक्ट आएगा तो क्या आएगा, ये वाला नंबर आएगा जो भी होगा, ठीक है। और जीरो से जब इंटू होगा तो क्या नंबर आएगा, जीरो आएगा। हमेशा जीरो से multiplication होके जीरो ही आता है आंसर।
अब एक चीज और देख लेते हैं साथ साथ यहाँ पे कि जो पहला नंबर होता है, ठीक है, दो नंबर होते हैं जब multiplication होता है तो, तो जो पहला नंबर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टीप्लिकेंट बोलते हैं, ठीक है। जो सेकंड नंबर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टीप्लायर बोलते हैं। एंड थर्ड जो नंबर होता है, जो फाइनल हमारा आंसर आता है, उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ भी हमारा क्लियर हो गया। अब आते हैं सीधा फैक्ट पे, लेकिन फैक्ट से पहले मैं फिर एक चीज और क्लियर करना चाहूंगी यहाँ पे कि आखिर multiplication है क्या, रिपीटेड एडिशन है। अगर मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेके चलूं, कितने बॉक्स लेके चलते हैं यहाँ पे, one two three four five six seven eight box है। तो मतलब हमने one plus one plus one plus one कितनी बार किया, एट बार किया, तो हमारा आंसर कितना आया, एट आया, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं एडिशन को यहाँ पे। दूसरे तरीके से अगर हम इसको देखें तो ये दो दो का अगर हम ग्रुप बना लें तो two plus two plus two plus two कितनी बार हो रहा है, फोर टाइम्स हो रहा है। मतलब जब हम इसे चार बार प्लस करेंगे तब कितना आएगा, एट आएगा। तो हम इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करते हैं, इंटू कर देते हैं कि टू कितनी बार है, फोर बार है, टू फोर बार है, two into four, two four times है, इज इक्वल्स टू एट। ये होता है हमारा multiplication, ठीक है। अब इसके फैक्ट्स क्या होंगे भाई, हमेशा जब चीज हम कोई भी सॉल्व कर रहे हैं तो उसके फैक्ट्स भी आएंगे, जैसे एडिशन और सब्ट्रैक्शन के फैक्ट्स थे, ऐसे हमारे multiplication और division के फैक्ट आएंगे। हम रीचेक भी कर सकते हैं, ऐसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं multiplication fact पे। तो जब हमें division का सम गिवन होता है, सपोज यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया है 56 डिवाइडेड बाय 8, तो कैसे लिखेंगे, 56 अंदर आ जाएगा, ठीक है। इसको किससे डिवाइड करना है, 8 से डिवाइड करना है। तो 8 की टेबल हम काउंट करेंगे, एट सेवन जा कितना होता है, 56, तो एट सेवन जा 56 हमारा यहाँ पे आंसर होगा। तो इसका multiplication fact क्या होगा, इसके दो multiplication वाले फैक्ट क्या बनेंगे division से, division से हमारे multiplication facts बन रहे हैं यहाँ पे, जिससे हम रीचेक भी कर सकते हैं आंसर को। जैसे कि यहाँ पे मैं कहती हूँ, इससे अगर मैं आपको दिखाऊं कि एट सेवन जा, अगर हम इंटू की बात करें, एट सेवन जा भी 56 होगा, सेवन एट जा भी 56 होगा, ऐसे भी और ऐसे भी। आंसर कितना आना चाहिए, 56 आना चाहिए। अगर यहाँ पे आपने कुछ गड़बड़ करी है तो ऐसे ही पता लग जाएगा आपको कि आपका आंसर रॉन्ग है। तो एक multiplication fact क्या हुआ कि एट सेवन जा 56, एक तो ये हो गया, और दूसरा फैक्ट क्या हो गया कि सेवन एट जा भी कितना होना चाहिए, 56 होना चाहिए। मतलब इन्हीं तीन से हमारे दो फैक्ट्स निकल के आ रहे हैं multiplication के, ठीक है। डिवाइड के ही सम में हमें multiplication भी दिख रहा है कि एट सेवन जा और सेवन एट जा कितना होता है, 56 होता है। तो ये हो गया हमारा फैक्ट, ठीक है, दो फैक्ट्स। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं।
32 डिवाइड बाय 4, तो 4 की टेबल हम काउंट करेंगे, 4 8 जा कितना होता है 32। अब इसके multiplication fact क्या निकलेंगे कि अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर होना चाहिए 32। चाहे हम इसको इससे करें चाहे हम इसको इससे करें, तो दो multiplication fact क्या निकल के आए, 4 8 जा 32 और दूसरा 8 4 जा 32, दोनों तरह से निकल के आ रहा है। अगर एक भी आपका यहाँ पे रॉन्ग है मतलब कि आपका 32 नहीं आएगा, आपका इसका मतलब जो आपने आंसर लाया है वो रॉन्ग है, आपका जो क्वोशेंट आया है वो रॉन्ग आया है, ठीक है। ऐसी एक एग्जांपल और देख लेते हैं, 18 डिवाइड बाय 6 तो कितना है 3, मतलब 6 थ्री जा भी 18 और 3 सिक्स जा भी कितना होना चाहिए 18 होना चाहिए। तो दो multiplication के फैक्ट क्या निकल के आए, ये दो निकल के आए हमारे। सेम जैसे हमारा मल्टी उसमें प्लस में था माइनस में था, ऐसे ही हम इसको भी रीचेक कर सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो ये दो multiplication fact हैं हमारे जो हमारे division के सम में निकल के आए हैं। अब division देख लेते हैं। Division में पता है 72 डिवाइड बाय 8, सपोज हम एग्जाम्पल लेते हैं तो कैसे करेंगे हम, 72 यहाँ लिखेंगे, फिर इसके बाहर क्या आएगा 8, क्योंकि हमें इससे डिवाइड करना है। तो 8 की टेबल काउंट करेंगे हम कितनी बार, 8 8 जा 64, 8 9 जा 72, मतलब 8 9 जा 72 आएगा हमारा, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं, डिवाइजर। ये क्या हुआ डिविडेंड, और ये क्या हुआ जो आंसर आया वो आया क्वोशेंट। और जो यहाँ बचेगा, जरूरी नहीं जीरो हो, हो सकता है 1 2 3 कुछ भी बच सकता है यहाँ पे, तो वो हमारा क्या कहलाएगा रिमाइंडर। ये होता है division, ठीक है। अब इसको भी एक बार थोड़े से फास्ट से एकदम देख लेते हैं कि division से हम क्या समझते हैं। हम्म, अब अगर सपोज यहाँ पे मैं मान के चल रही हूँ कि 25 बॉल्स रखी हैं, ठीक है, और ये 5 बास्केट रखी हुई हैं। अब मैं कह रही हूँ इनको डिस्ट्रीब्यूट करना है इसमें, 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 इसमें और इसमें, पांचों में डिस्ट्रीब्यूट करना है इक्वली। तो कैसे होगा, 25 को कितने में डिवाइड करना है हमें, 5 में डिवाइड करना है। तो कैसे करेंगे, 25 5 यही होगा। तो 25 किससे डिवाइड होगा, 5 5 जा 25, मतलब 5 बॉल्स यहाँ आएंगी, 5 बॉल्स यहाँ आएंगी, 5 यहाँ, 5 यहाँ, 5 यहाँ। यही मतलब होता है division का ना। तो अब देखते हैं हम division fact. तो जब हमें कोई भी multiplication का सम गिवन होता है, लाइक मैंने एग्जांपल लिया है 8 9 जा 72, तो इसका क्या मतलब हुआ, इसके दो फैक्ट्स निकल के आए यहाँ पे। क्या division, division के फैक्ट निकल के आएंगे ना, multiplication में division के फैक्ट निकल के आएंगे। क्या आएंगे कि जो 72 है अगर हम उसको 9 से डिवाइड करेंगे तब कितना आंसर आएगा, 8 आएगा। और अगर 72 को 8 से डिवाइड करेंगे तब कितना आंसर आना चाहिए, 9 आना चाहिए। हो गया ना, ये भी यहीं पे हमारा रीचेक भी हो गया। मतलब 72 डिवाइडेड बाय ये ना 72 डिवाइडेड बाय 9 तब क्या आएगा? एट आंसर आएगा। मतलब ये यहाँ ऐसे ही रहेंगे ना, ये इधर इंटरचेंज हो गए। क्वेश्चन क्या बन गया? डिवाइजर बन गया। डिवाइजर क्या बन गया? क्वेश्चन बन गया। ठीक है, और वैसे तो ये है ही है एट नाइन जा सेवेंटी टू। तो दो फैक्ट क्या निकल के आए, चाहे आप ऐसे करो चाहे आप ऐसे करो, आएगा आंसर कितना आपका? सेवेंटी टू ओनली। तो ये इनके फैक्ट्स हो गए दो। Seventy two divide by nine is equal to eight, seventy two divided by eight is equal to nine. ठीक है, फिर ऐसे एक example six into three is equals to eighteen. तो इसका फैक्ट क्या होंगे दो। एटीन को अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आना चाहिए? सिक्स। एटीन को अगर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आना चाहिए? थ्री। ये हो गए दो division fact इससे निकल के आए multiplication से। ऐसे ही तीसरा देख लेते हैं, एट फोर ज़ा थर्टी टू। तो थर्टी टू को अगर फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आंसर आएगा हमारा? एट। और थर्टी टू को अगर हम किससे डिवाइड करेंगे तो फोर आएगा, एट से डिवाइड करेंगे ना तो फोर आ जाएगा। मतलब ये दोनों चाहे इसको हम डिवाइजर बना दें चाहे क्वोशेंट बना दें, आंसर हमारा क्या आएगा? सेम आएगा। ठीक है, चाहे ये इधर रख लें चाहे इधर रख लें, आंसर हमारा सेम आएगा। तो यही हैं दो फैक्ट्स जिनसे हम रिचेक भी कर सकते हैं इजीली। आई होप ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज पूछिएगा, बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए do take care and thank you watching my videos. Bye bye.